तो आज हम लोग देखने वाले हैं आइडोअल्केन्स एंड फ्लोरोअल्केन्स का प्रिपरेशन। ये आपको CLASS12 में मिलेगा, चैप्टर नंबर 1 HALOALKANESANDHALOARENES। अब ये इसको अलग से आपको इसलिए ध्यान में रखना होगा क्योंकि fluoroalkanes and, uh, iodoalkanes are very difficult to prepare, so we have a special method for the preparation of both, यानी कि फ्लोरोएल्केन और आइडोएल्केन के लिए हमें एक अलग मेथड का ज़रूरत होता है जिसको हम लोग बोलते हैं HALOGEN EXCHANGE METHOD। अब HALOGEN EXCHANGE METHOD में आप जैसा देख पा रहे हैं हमें दो तरह के रिएक्शंस के बारे में पढ़ना है। The first one is Finkelstein reaction and the second one is our Swarts reaction. इनके बारे में हम लोग अलग-अलग देखेंगे, तो आइए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं फिंकल, अ, फिंकलस्टीन रिएक्शन की, तो हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या है जो आपको ध्यान में रखना होगा, दैट ये सिर्फ और सिर्फ स्पेशली आइडोएल्केन्स के प्रिपरेशन में काम आता है। ध्यान रहे, Finkelstein reaction is specially used for the preparation of iodoalkanes. दूसरा प्रोसेस क्या बोला जा रहा है कि that the iodoalkanes are obtained by heating chloro और ब्रोमो एल्केन्स। आप क्या करेंगे, क्लोरो या ब्रोमो एल्केन्स लेंगे, उनको concentrated solution of sodium iodide जो कि एसीटोन में डाला गया होगा उसके साथ उसको ट्रीट करेंगे, तो फाइनली आपको यहाँ पर क्या मिलने वाला है, आइडोएल्केन। आइए हम लोग इसके प्रिपरेशन पे चलते हैं, आइडोएल्केन को हमें कैसे बनाना है। तो सबसे पहले इसका अगर मैं एक स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूं तो शायद आपको समझ में आ जाए। ये मान लिया हमने एक एल्काइल क्लोराइड लिया या एल्काइल ब्रोमाइड लिया, इसके साथ हमने सोडियम आयोडाइड कंसिडर करा जो कि हमने ऊपर भी देखा है। इसको एसीटोन के साथ ट्रीट करना है, ट्रीट करना है यहाँ पर बोले तो उसको हमें रिफ्लक्स करवाना है। ये रिफ्लक्स क्या होता है इसके लिए मैं आपको एक दूसरे वीडियो लेक्चर में बताऊंगा, इसमें हमें रिफ्लक्सिंग के बारे में नहीं देखना है। ये सिंपली क्या होगा, ये आर के साथ आयोडीन आके अटैच हो जाएगा और साथ में हमें मिलेगा एन ए एक्स। अब ये जो एक्स है हमारा, ये एक्स हमारा या तो क्लोरीन होगा या तो ब्रोमीन होगा, बिकॉज हमने हैलोजन्स में इन्हीं दोनों को यूज करा है। चलिए इसके हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सबसे पहले मान लीजिए मेरे पास है C H three C H two and B R. इसको जैसे ही आप सोडियम आयोडाइड के साथ ट्रीट करेंगे और साथ में हमारा क्या रहने वाला है, साथ में हमारा रहने वाला है एसीटोन। तो हमें क्या मिलेगा, देखो यहां पर था आर और आर हमारे पास क्या है, ये अल्काइल ग्रुप, तो उसको एज इट इज आप कॉपी कर दीजिए C H three C H two और साथ में आई, यानी कि यहाँ पर आयोडीन आके अटैच हो गया, है ना, और साथ में फिर हमें क्या मिलेगा, Na और X। यहाँ पर X वाला पार्ट हमारा क्या था, X वाला पार्ट हमारा ब्रोमीन था, तो आप यहाँ पर लिख देंगे एज इट इज ब्रोमीन, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल हम लोग क्लोरीन के साथ ले लेते हैं। जैसे हमारे पास है मान लीजिए C H three, C H two and C L, इसको भी आपने सोडियम आयोडाइड के साथ ट्रीट कर लिया और साथ में आपके पास एसीटोन होना चाहिए, तो आपको क्या मिलेगा, वो एल्काइल ग्रुप पहले लिख देते हैं, that is C H three C H two, साथ में आयोडीन और एन ए, यहाँ पर सी एल मिलेगा बिकॉज हमने यहाँ पर क्लोरीन यूज किया था, ठीक है। सो, अब यहाँ पर हमें एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट समझना होगा that sodium chloride and sodium bromide, ये जो दो हमारे बने हैं, ये जो दो हमारे बने हैं, ये हमारा है सोडियम ब्रोमाइड और ये दूसरा है हमारा सोडियम क्लोराइड। अब अगर इन दोनों पे बात करें तो ये दोनों के दोनों आप देख पा रहे हैं that sodium chloride and sodium bromide being less soluble in acetone, ये दोनों के दोनों इस वाले एसीटोन पे बहुत कम सॉल्युबल होंगे, इस वजह से ये प्रेसिपिटेट आउट हो जाते हैं और जो स-, अ, हमारा फाइनली जो सॉल्यूशन में बच रहा है वो ये वाला पार्ट है, that is our alkyl iodide, बोले तो मैथ ईथ, इथेन आयोडाइड, ठीक है। अब हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पे जो कि है स्वार्ट्ज रिएक्शन। अब Swarts reaction are specially used for the preparation of fluoroalkanes. आप फ्लोरोएल्केन्स को डायरेक्टली बना सकते हैं using Swarts reaction. These are prepared by treating alkyl chloride या ब्रोमाइड। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर भी हमने क्या किया था, यहाँ पर भी हमने एक एल्काइल ब्रोमाइड लिया या एल्काइल क्लोराइड लिया। सेम आपको यहाँ पर भी करना है, आपको यहाँ पर भी एल्काइल क्लोराइड या ब्रोमाइड ही लेना है और यहाँ पर कुछ सॉल्ट्स लेने हैं जैसे मर्क्यूरस फ्लोराइड, कोबाल्ट फ्लोराइड या एंटीमनी ट्राइफ्लोराइड। इसी रिएक्शन को स्वार्ट्ज रिएक्शन बोलेंगे। तो इन शॉर्ट मैं बोलूँ तो आप फिंकलस्टीन रिएक्शन को, आइडो एल्केन बनाने में काम, आ, में ला सकते हैं और स्वार्ट्ज रिएक्शन को फ्लोरो एल्केन बनाने के काम में ला सकते हैं। आइए हम लोग इससे रिलेटेड कुछ रिएक्शंस देख लेते हैं स्वार्ट्ज रिएक्शन के। मान लिया जाए we have two C H three C H two C L, इसको हमने, इसको हमने एक मिनट एक सॉल्ट से रिएक्ट करवाया। चलो इस वाले सॉल्ट से रिएक्ट करवाते हैं ना, H G two F two. तो मैंने लिखा यहाँ पर H G two F two, हमें क्या मिलेगा, बस ये जो क्लोरीन ग्रुप है वो रिप्लेस हो जाएगा इस फ्लोरीन से। तो हम लोग लिखेंगे two C H three C H two and F. देखें बैलेंस हो गया, टू एफ था हमारे पास और यहाँ पर भी टू एफ था और साथ में हमें मिल रहा है H G two and C L two. ठीक है, एक और इसका हम लोग रिएक्शन देख लेते हैं। जैसे हमने लिया है C H three B R और अब की हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं, अम, हम लोग यहाँ पर ए जी एफ ले लेते हैं, जो कि यहाँ पर मैं लिखना भूल गया हूँ। एक और सॉल्ट होता है जिसको हम लोग ए जी एफ बोलते हैं, सिल्वर फ्लोराइड। ठीक है, तो इसके साथ हम लोग ट्रीट करेंगे किसको, सिल्वर फ्लोराइड को। तो फाइनली हमें क्या मिलेगा, C H three F plus A G B R. तो ये मिला मुझे क्या, एल्काइल फ्लोराइड। ये मिला मुझे क्या, एल्काइल फ्लोराइड। बोले तो हेलो एल्केन हम लोग देख रहे हैं ना, हेलो एल्केन्स में हम लोगों ने देखा कि किस तरह से फ्लोरो एल्केन और आइडो एल्केन को बनाने के लिए अलग-अलग मेथड का यूज करा गया है। हम लोग सिंपली क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन नहीं करवाएंगे अगर हमें फ्लोरो एल्केन या आइडो एल्केन बनाना है। तो मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। अगर आपको इस कॉन्सेप्ट के हेल्प के, अ, अ, फॉर्म में कुछ अगर समझ में आता है, अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब करेंगे और लाइक कर देंगे और शेयर करना हो तो शेयर कर देंगे। Thank you.